मौसम से जूड़ी ताजा अपडेट देशबर के नराजयों में होगी बारिस और बरफबारी आज 15 माई को जमु कस्मीर, लद्दाख, गिलगिते, बालिस्तान, मुझफराबाद, हिमाजल परदेश उत्राखन में पादल छाय रहने के साथ ही छिटपुट वर्चा हो सकती है एक ताजा पस्मिक शोब के 17 माई के आसपास उत्रभाट में पहुंचने की संभावना है जिसकी परभाव से एक बार फिर जे बारिस की गतिविदियां तेज हो सकती है राजस्तान राजे के भी इंजिलों में होगी आज 15 माई को गरज और चमक के साथ बारिस चलेगी धूल भरी आंदी आज 15 माई को बिकानेर उदेपूर कोटा संभाग में दोपर बाद या साम के दोरान कहीं कहीं पर में गरजन के साथ में बारिस हो सकती है राजे में उदेपूर, सलुंबर, रासमाइन, डुंगरपूर, आबुरोड, जालोर, आसपास की इलाकों में हलकी से मदिम बारिस और धूलबरी आंधी चलने की भी संभावना है आज 15 माई को मदिपर्देश राजे के भी इन जिलों में होगी गरज और चमके साथ में बारिस धूलबरी आंधी भी चल सकती है राजे में आज भुपाल, इंदो, रुजेन, रिवा, नरमदापुरम संभागों के जिलो, गोना, आसोगनगर, शिवपूरी, गवालियर, भेंडी, शिवपूर, कला, अनुपूर, जबलपूर, नर्शिंगपूर, छिंदवाडा, सिवने, मांडला, बालागाट, पन्ना, दमोहज, सागर, चतरपू, टिकमगड, इंजिलों में हलकी से मदें बारिस के साथ तेजगती से बोचारे भी पढ़ सकती हैं। पन्जाब और हर्याना के सिमावर्ती इलाकों, गंगानगर, अनुपगड, हनमानगर, सूरतगड, फाजिलका, मुक्चर, बटिंडा, सिर्शा, हिसार, इन इलाकों में छिटपुट, गरज, धूलबरी, आंधी भी चल सकती हैं। हलकी से मदिम बारिष तेज दुफान की साथ में हो सकती हैं। कोकन और गोवा, मदिमाराश्टेर, मराठवाडा, दक्षन आंत्रिक कनाटका में भी गरज के साथ बोचारी पढ़ सकती हैं। तो कहीं-कहीं मदिम से तेज बारिष भी हो सकती है। तुसरे तरे मौसओ इमभाग के अनवान की मुताबिक दक्षनी पस्मी मांचुन जल्द देगा दस्तक। दक्षणी पस्मी मान्चुन के 19 माई के आसपास दक्षणी अनमान सागर दक्षणी पूर्वी बंगाल की खाड़ी के कुछ हीसों में और निकोबार दीप समुहा में आगे बढ़ने की संभावना है मौसम से जुड़ी है जानकारी सही और सटीक लगे तो वीडियो को लाइक चैनल को सबस्क्राइब जरूर करें